Welcome to Examopedia plus, where exam phobia ends. शुरुआत करेंगे अपने पहले सेशन से, और पहला सेशन एक ऐसा टॉपिक लिया गया है जो ना केवल प्रीलिम्स में आता है बल्कि मेंस में काफी अच्छे वेटेज के साथ आता है। प्रीलिम्स में दोस्त अगर ये तीन मार्क्स का आ रहा है तो ये मेंस में पांच से छह मार्क्स का आता है। हुआ ना एक इंपॉर्टेंट टॉपिक हुआ। टॉपिक का नाम है direction and distance. मजाक में मत लेना इस टॉपिक को, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। एक बार इस क्लास का ओवरव्यू ले लेते हैं। कोर्स ओवरव्यू क्या है हमारे पास, कॉन्सेप्ट सबसे पहले हमें डिस्कस करना है, फिर ट्रिक्स और मेथड डिस्कस करने हैं, और फिर प्रैक्टिस करनी है क्वेश्चन की। बेसिक देख लेते हैं फटाफट से। चार बेसिक हमारे पास डायरेक्शंस होती हैं, north, west, east and south. East में हमारा क्या होता है, सन राइज होता है, और वेस्ट में क्या होता है, सन सेट होता है। ये डिग्री हमेशा 90 डिग्री की रहेगी और ये 45 डिग्री की ही रहेगी, कभी नहीं बदलेगी। अपना दिमाग मत लगाना कि सर ये 30 डिग्री भी तो हो सकता है। जब तक आपको ना बोला जाए तब तक आपको ये 45 डिग्री और 90 डिग्री ही लेना है। दूसरी बात, इन चार डायरेक्शन से हमारे पास चार और डायरेक्शंस आती हैं, north east, north west, south east and south west. ठीक है, जो स्टार मार्क करने वाली बात है वो यहां पे लिखी है, स्टार मार्क कर लेना इसको कि भाई अगर सन राइज हो रहा है तो शैडो वेस्ट में बनेगी और अगर सन सेट हो रहा है तो शैडो ईस्ट में बनेगी। इतना क्लियर? ठीक। दो बातें और बताऊंगा, वो हमेशा अपने दिमाग में रखना। अभी जब क्वेश्चंस आएंगे ना तो टर्निंग की बात होगी। किसकी बात होगी? टर्निंग की। कि कोई भी बंदा सीधे जा रहा था, उसने राइट टर्न ले लिया, उसने लेफ्ट टर्न ले लिया, तो जो टर्न होते हैं वो हमेशा बाय डिफॉल्ट 90 डिग्री के होते हैं। बात समझ आई? जब तक क्वेश्चन में स्पेसिफाई नहीं किया जाएगा कि ये टर्न 45 डिग्री का है कि 135 डिग्री का है, तब तक आपको हमेशा 90 डिग्री का ही टर्न लेना है। कभी अपना दिमाग मत लगाना कि वो 90 डिग्री के बजाय 45 डिग्री भी तो मुड़ सकता है। ठीक है ना? चलो क्वेश्चन देखते हैं। पहला टाइमर आपके सामने है, करने की कोशिश करो, जैसे कर सकते हो वैसे करो, फिर हम बताएंगे इसको। टाइमर स्टार्ट हो चुका है, फटाफट से करो।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। कुछ लोग कर पाए, कुछ लोग नहीं कर पाए, कोई दिक्कत नहीं, हम किस लिए हैं। पहला क्वेश्चन था, एक बार बेसिक से समझते हैं, फिर इसकी समझेंगे trick. Ayushi starts from a point and moves 3 kilometre north. कोई एक पॉइंट से उन्होंने मूव किया, for an example X point से उन्होंने मूव करना शुरू किया और 3 किलोमीटर वो गई नॉर्थ में। फिर उन्होंने वेस्ट टर्न लिया 2 किलोमीटर, मतलब कि इस पॉइंट से उन्होंने वेस्ट टर्न लिया 2 किलोमीटर। फिर नॉर्थ गई इस पॉइंट से, तो इस पॉइंट से उन्होंने नॉर्थ टर्न ले लिया और 1 kilometre. And then again she turn to east, east में टर्न लिया किस पॉइंट से, इस पॉइंट से टर्न लिया और ईस्ट में गई, तो यहां पे 2 किलोमीटर। अब पूछा गया है ये वाई पॉइंट पे पहुंच गई, तो एक्स और वाई की जो दूरी है वो पूछी गई है। तो एक्स और वाई की जो दूरी है वो क्या है आपकी, एक्स और वाई की दूरी क्या है, 3 plus 1 is equals to 4। Answer आ गया आपके पास 4। सबका यही आया होगा। क्या किसी बच्चे ने बिना डायग्राम से करने की कोशिश करी? जी हाँ, इसको बिना डायग्राम के भी कर सकते हैं। देखते हैं कैसे, ध्यान से देख लेना एक बार, ट्रिक बहुत फायदेमंद साबित होगी। लाइन को अच्छा बना लें एक बार, लाइन को सीधा ड्रॉ कर लेते हैं, टेढ़ा टेढ़ा ड्रॉ हो गया था, ठीक, सीधी है ना। अब नॉर्थ वेस्ट ईस्ट साउथ, चार डायरेक्शन होती है। किसी एक डायरेक्शन को पकड़ो दोस्त, किसी भी एक डायरेक्शन को पकड़ लो और उसको यहां लिख दो। लिख दिया, ठीक। अब नॉर्थ से क्लॉकवाइज घूम जाओ, क्लॉकवाइज। नॉर्थ के बाद क्या आएगा, ईस्ट साउथ वेस्ट। ये लिख लिया, कोई दिक्कत नहीं। एक बात याद रखना दोस्त, यहां पे मैंने न्यूज नहीं लिखा है, न्यूज नहीं लिखा, ये एन ई एस डब्ल्यू है। बहुत बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, पढ़ते तो हैं एन ई एस डब्ल्यू से, खुद से जब क्वेश्चन लगाते हैं तो न्यूज के साथ लगाते हैं, एन ई डब्ल्यू एस से, और आंसर गलत आता है। ठीक है, तो न्यूज नहीं है, एन ई एस डब्ल्यू है। नॉर्थ में 3 किलोमीटर चली आयुषी मैडम, तो 3 किलोमीटर नॉर्थ। वेस्ट में उन्होंने 2 किलोमीटर चला, तो वेस्ट में 2 किलोमीटर। नॉर्थ में चला 1, तो नॉर्थ में चला 1। ईस्ट में चला 2, तो ईस्ट में चला 2। कोई दिक्कत नहीं। नॉर्थ में टोटल डिस्टेंस है 4, ईस्ट में है 2, साउथ में है 0, वेस्ट में है 2। ठीक, चलो अब सबसे इंपॉर्टेंट बात आती है। सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है दोस्त, हमेशा याद रखना कि आमने और सामने की दूरी, वेस्ट और ईस्ट, आमने और सामने की जो दिशाएं हैं, डायरेक्शंस हैं, इनमें चली गई दूरी हमेशा माइनस कर दी जाती है, मतलब सब्सट्रैक्ट कर दी जाती है। इसका मतलब क्या हुआ कि नॉर्थ और साउथ आपस में माइनस होंगे और ईस्ट एंड वेस्ट आपस में माइनस होंगे, ठीक है। ये बात हमेशा याद रखना। तो नॉर्थ और साउथ जब माइनस होंगे तो जीरो अगर माइनस होगा चार में से तो बचेगा मेरे पास चार, और दो और दो माइनस हो जाएंगे तो कुछ भी नहीं आएगा, ठीक है ना। बात क्लियर है? चलो, तो अब जब चार बचा है तो यही तो फाइनल आंसर है, यही तो फाइनल आंसर है। अगले क्वेश्चन को इस ट्रिक से करने की कोशिश करना, नहीं समझ आए तो फिर से बता दिया जाएगा। टाइमर स्टार्ट हो चुका है। वेरी गुड, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। ट्रिक से किया तो बहुत बढ़िया, डायग्राम से किया तो और भी बढ़िया, क्योंकि ट्रिक तो सीख जाओगे ना। अगर डायग्राम से कर रहे हो तो कहीं ना कहीं ट्रिक सीख जाओगे। इसको हम डायरेक्टली अपने ट्रिक से करने की कोशिश करेंगे। एन ई एस डब्ल्यू बड़ा बड़ा लिख लिया हमने। तो भैया विपेंद्र भाई साहब आ गए हैं। अब विपेंद्र भाई साहब ने छह किलोमीटर चला नॉर्थ में, तो नॉर्थ में हमने छह लिख दिया। Then turn towards his left. तो दोस्त नॉर्थ का लेफ्ट क्या होगा? नॉर्थ का लेफ्ट तो कुछ दिखाई नहीं दे रहा मुझे, तो नॉर्थ का लेफ्ट क्या होगा दोस्त? तो ये साइकिल हमेशा घूमती रहती है, तो नॉर्थ का लेफ्ट वेस्ट हो जाएगा। यहां पे उन्होंने चार चला, ठीक, फिर उन्होंने लेफ्ट टर्न लिया और छह गए, तो यहां से छह आए, और फिर इन्होंने राइट टर्न लिया, मतलब यहां से राइट टर्न लेंगे और छह आ जाएंगे। इतना क्लियर है? कोई कंफ्यूजन है तो ध्यान से एक बार क्वेश्चन को पढ़ो, समझ जाओगे। कुछ ज्यादा रॉकेट साइंस नहीं लगाया इसमें। तो नॉर्थ में क्या कुल दूरी है हमारे पास? छह, ईस्ट में जीरो, साउथ में छह और वेस्ट में दस, ठीक। नॉर्थ और साउथ आपस में गए, ठीक है। ईस्ट, ईस्ट और वेस्ट आपस में माइनस होंगे तो मेरे पास वेस्ट में बचेगा दस, ठीक है ना। तो मेरे पास दस किलोमीटर वाला आंसर होना चाहिए, या तो ये आंसर है या तो ये आंसर। अब मैं डायरेक्शन कैसे पता लगाऊं, क्योंकि पूछा गया how many kilometre and in which direction. तो किलोमीटर तो दस हो गए, लेकिन डायरेक्शन क्या होगी? तो डायरेक्शन वो होगी दोस्त जहां पे ये वैल्यू बची है। कहां बची है ये वैल्यू? ये दस कहां बचा है? ये बचा है वेस्ट में, ये वेस्ट में ही तो बचा है, तो इसीलिए मेरे पास दस किलोमीटर वेस्ट वाला आंसर हो जाएगा।
बात क्लियर हो गई, बात समझ आई? समझ आई तो अगला क्वेश्चन इसी ट्रिक से करने की कोशिश करना, थोड़ा सा ट्विस्ट डाला है, टाइमर स्टार्ट हो गया है। बहुत बढ़िया, देखते हैं एक बार इस क्वेश्चन में। Starting from point X Ishika walked, अब इशिका मैडम आई हैं, वॉक्ड 15 मीटर टुवर्ड्स वेस्ट। ये थोड़ा सा ट्विस्ट इसमें डाला है, पिछले वाले क्वेश्चन की तरह नहीं है, तो इसको एक बार बेसिक से कर लेते हैं, ठीक है ना, बच्चों को ज्यादा समझ में आ जाएगा। ठीक, तो भैया वेस्ट में चले वो, ठीक है, और 15 मीटर चले एक्स पॉइंट से। <clears throat> लेफ्ट टर्न लिया, वॉक 20 मीटर्स। अब इस पॉइंट से लेफ्ट टर्न दोस्त क्या होगा, ऊपर या नीचे, नॉर्थ या साउथ? लेफ्ट क्या होगा, साउथ होगा, ठीक, तो साउथ में 20 जाना है, ठीक। फिर उन्होंने क्या किया, लेफ्ट एंड 15। तो अब भैया साउथ देख रहे हैं और साउथ का लेफ्ट क्या होता है, वेस्ट की ईस्ट, ईस्ट, राइट। तो भाई इस पॉइंट से कितना जाना है, 15 जाना है। She turned 180 degree right, तो इस पॉइंट से उन्होंने राइट टर्न लिया और 180 मतलब कि यू टर्न मार लिया, और यू टर्न मारने के बाद कितना गए, 15 गए, मतलब कि इस पॉइंट पे वापस आ गए। क्लियर है बात? इस पॉइंट पे वापस आने के बाद पूछा क्या गया, how far and in which direction is Ishika from point X. तो इस पॉइंट से अब वह किस दिशा में और कितनी दूर है, मतलब ये पूछा गया है, ये एरो और ये डिस्टेंस। बात समझ आई? करना क्या है, बचपन में हमने एक चीज पढ़ी थी, जैसे मान लेते हैं यहाँ पे एक्स लिखा है, यहाँ वाई लिख लेते हैं, यहाँ जेड लिख लेते हैं, ठीक। तो हमसे पूछा क्या गया है, हमसे पूछा गया है एक्स जेड की दूरी, तो हम लगाएंगे Pythagoras, X Z square is equals to X Y square plus Y Z square. बचपन में पढ़ा था, ठीक है। तो भाई एक्स वाई क्या है, 15 का स्क्वायर प्लस वाई जेड क्या है, 20 का स्क्वायर। और अगर हम एक्स और जेड निकालना है तो यहां पे लगा देंगे रूट।
अब आ जाओ, रूट के अंदर क्या चीज है, 225 प्लस 400, तो रूट के अंदर क्या टोटल वैल्यू हो जाएगी, 625। तो हमारे पास फाइनल आंसर क्या आ जाएगा, 25 किलोमीटर। बात समझ में आ गई? ठीक, चलो जी। अब मुद्दा यह है कि भाई डायरेक्शन कहां से आएगी, ये सब तो हो गया, डायरेक्शन कहां से आएगी, डिस्टेंस तो निकाल लिया, तो डायरेक्शन आ गई एक्स और जेड किस दिशा में है, एक्स और जेड किस दिशा में है, साउथ वेस्ट। तो आंसर आ गया साउथ, मेरे पास आंसर आ गया 25 kilometre south west, option number 3। जिनका भी ये आया है बहुत बढ़िया, लेकिन अगर ट्रिक के साथ आया है तो बहुत ज्यादा बढ़िया। एक बार देखते हैं इसको ट्रिक के साथ कैसे आता है। चलो जी, north east south west N E S W. Ishika work 15 west, तो 15 वेस्ट, लेफ्ट टर्न 20, लेफ्ट टर्न 20, लेफ्ट टर्न 15, मतलब लेफ्ट टर्न 15, 180 डिग्री राइट। अब राइट और लेफ्ट से मतलब नहीं है, 180 है ना, 180 मतलब यू टर्न, मतलब ईस्ट का यू टर्न क्या हो जाएगा, वेस्ट हो जाएगा, तो ईस्ट से यू टर्न मार के वेस्ट में मतलब कि यहां 15। इतना क्लियर? तो नॉर्थ में 0 बचा, ईस्ट में 15 बचा, यहां पे 20 बचा और यहां पे 30 बचा। ठीक है, फाइनल मेरे पास डिस्टेंस क्या आएगी, ईस्ट और वेस्ट आपस में माइनस होंगे, 15 यहां लिख दूंगा, 20 यहां लिख दूंगा। ये चीज हमेशा याद रखना कि यहां जो मैंने 15 लिखा है ये यही क्यों लिखा है, 15 को 30 में से घटाना था, बचेगा 15। हम्म, तो जो रिमेनिंग वैल्यू है वो वहां जाएगी जो सबसे बड़ी वैल्यू होगी। 15 और 30 में बड़ी वैल्यू क्या थी, वो 30 थी, तो इसलिए मैंने 30 के नीचे लिखा। पॉजिटिव साइड ही तो लिखते हैं ना आप, ये बात है याद रखना। ठीक, चलो अब आपको साफ साफ दिखाई दे रहा होगा कि अभी जो मैंने पाइथागोरस लगाई थी वो कहीं ना कहीं इन्हीं वैल्यू में लगाई थी। मेरे पास 20 आया था उसका स्क्वायर किया था, 15 आया था उसका स्क्वायर किया था, दोनों को ऐड करके अंडर रूट कर दिया था। जब भी इस टाइप का क्वेश्चन आए और दो वैल्यूज बचे, बिना सोचे समझे स्क्वायर करके ऐड करिए और रूट कर दीजिए, स्क्वायर करके ऐड करिए रूट कर दीजिए। फॉर एन एग्जाम्पल, मतलब इन शॉर्ट क्या है कि पाइथागोरस लगा दीजिए। 20 का स्क्वायर 400, 15 का स्क्वायर 225, दोनों को ऐड करेंगे 625, रूट करेंगे 25, जो हमने पिछले अभी इसी क्वेश्चन में पिछले तरीके से किया था। तो आंसर आ गया 25 किलोमीटर। मुद्दा है कि भैया डायरेक्शन कहां से आएगी, तो डायरेक्शन कहां से आएगी, साफ साफ आपको दिखाई दे रही है डायरेक्शन। 20 कहां लिखा है, साउथ में, और 15 कहां लिखा है, वेस्ट में। यही तो आपकी डायरेक्शन थी, साउथ वेस्ट। बात समझ आई है ना? हलवा ट्रिक है ना, बढ़िया ट्रिक। तो इसी बात पे वीडियो को लाइक कर दो, अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। ट्रिक के साथ करने की कोशिश करना और बताना हो पाएगा नहीं हो पाएगा।
कर लिया? चलो जी, ट्रिक से करने की कोशिश करें, ठीक है। North east south west, south में गए 25, टर्न लेफ्ट 20, टर्न लेफ्ट 20, फाइनल लेफ्ट 8। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं ना? चलो एक बार फिर से लिख लेते हैं, कुछ लोगों को हो सकता है पता ही ना चला हो लिखा क्या, फटाफट से लिख दिया। 25, लेफ्ट में 20, फिर लेफ्ट में 20, फिर लेफ्ट में 8, यही तो किया है, ठीक है। तो नॉर्थ और साउथ आपस में माइनस होंगे और ईस्ट और वेस्ट आपस में माइनस होंगे। 20 25 में से जाएगा 5 बचेगा, 8 20 में से जाएगा 12 बचेगा, बात खत्म। अब 12 का क्या करना है, स्क्वायर करना है, और 5 का क्या करना है, स्क्वायर करना है, ऐड कर देना है, रूट कर देना, बात खत्म। तो 12 का स्क्वायर इधर लिख लेते हैं, 12 का स्क्वायर 144, 5 का स्क्वायर 25, दोनों को ऐड किया आया 169 और इसका किया रूट तो आ गया मेरे पास 13 मीटर आंसर। और जो डायरेक्शन है वो साफ साफ दिखाई दे रही है, वो कहां कहां बचे हैं आपके पास, साउथ ईस्ट, ठीक है। तो साउथ ईस्ट के हिसाब से ऑप्शन नंबर 1 13 मीटर साउथ ईस्ट आंसर आ गया, कोई दिक्कत नहीं ना। अगला क्वेश्चन देखो, इसमें हल्का सा ट्विस्ट डाला है, ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ना, क्लियर हो जाएगा, वो ट्विस्ट पता चल जाएगा अगर आपने ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ा। सॉल्व करो। ट्विस्ट समझ में आ गया ना? अगर देखो दोनों आंसर दिए हैं मैंने ऑप्शन में, जो आपको लग रहा है और जो असली में है, ठीक है। तो फटाफट से देख लेते हैं, और इस चीज में, इस क्वेश्चन में बहुत सारी चीजें क्लियर होंगी आपको, ठीक है। तो इसको एक बार बेसिक से करते हैं पहले, उसके बाद करेंगे, ठीक। बेसिक से करेंगे ना तभी समझ में आ पाएगा।
तो भैया सोलंकी भाई हैं जो लॉकडाउन जब खुल गया तो उन्होंने कहा कि हम स्टेडियम जाएंगे, अब कसरत वसरत करेंगे। वो आर्मी की तैयारी कर रहे थे, पढ़ाई कर रहे थे आप जैसे बच्चों की तरह। तो उन्होंने कहा भैया थोड़ा जॉगिंग वॉगिंग कर लेते हैं, ठीक है। तो उन्होंने वेस्ट डायरेक्शन में अपने घर से निकले और वेस्ट डायरेक्शन में सात किलोमीटर गए, ठीक है। और उसके बाद क्या किया, राइट टर्न लिया, राइट मतलब नॉर्थ में गए और छह किलोमीटर, और फिर उन्होंने राइट टर्न लिया पंद्रह किलोमीटर, तो पंद्रह इधर गए, और यहां पे उनको एक बढ़िया सा स्टेडियम मिल गया जहां पे उन्होंने कसरत कर ली, ठीक है ना। अब पूछा गया है, यहां यहां है twist, how far and in which direction is his house from the stadium. मतलब कि अभी तक हमसे क्या पूछा जाता था, ये दूर, ये दूरी पूछी जाती थी और हमसे पूछी जाती थी ये दिशा कि अब वह किस दिशा में है शुरुआती बिंदु के संदर्भ में। लेकिन इस क्वेश्चन में हमसे पूछ लिया कि उसकी शुरुआती बिंदु किस दिशा में है अभी वाले पॉइंट के संदर्भ में। बात समझ आई ना, उल्टा पूछ लिया है, ठीक। तो सबसे पहले एक बार direction distance निकाल लेते हैं। यहां पे डाला परपेंडिकुलर, ये है छह और ये है पंद्रह माइनस सात आठ, ठीक है ना। तो आठ का स्क्वायर प्लस इधर लिख लेते हैं, आठ का स्क्वायर प्लस छह का स्क्वायर का रूट, तो सिक्सटी फोर प्लस थर्टी सिक्स का रूट जो कि हो जाएगा हंड्रेड का रूट, और टेन किलोमीटर आंसर आ जाएगा। और जो डायरेक्शन है वो क्या हो जाएगी, साउथ वेस्ट। आपका तो भैया कुछ और आ रहा था ट्रिक से, ट्रिक से भी करके देखते हैं क्या ट्रिक फेल हो गई यहां पे, क्या ट्रिक फेल हो गई यहां पे। तो भैया एन ई एस डब्ल्यू सात किलोमीटर किस डायरेक्शन में, वेस्ट में, तो सात वेस्ट में। फिर राइट टर्न लिया छह, मतलब राइट टर्न घूम के यहां आ जाएंगे छह। फिर उन्होंने राइट टर्न लिया पंद्रह, तो यहां पे आ गए पंद्रह। क्लियर है। नॉर्थ और साउथ आपस में माइनस होंगे, मतलब कि छह यहां पे रिमेनिंग बचेगा। ईस्ट और वेस्ट आपस में माइनस होंगे, यहां पे आठ। तो ये छह और आठ यही वाली वैल्यूज हैं, छह और आठ। स्क्वायर करिए, ऐड करिए, रूट करिए, आंसर आ गया दस। तो भाई दस तो आ गया। अब साउथ वेस्ट है कि नॉर्थ ईस्ट है, क्यों? क्योंकि मेरे पास तो छह नॉर्थ में है और आठ ईस्ट में है, तो इसके हिसाब से तो नॉर्थ ईस्ट आना चाहिए, लेकिन आंसर आ रहा है साउथ वेस्ट, और आंसर है भी साउथ वेस्ट। क्यों? क्या ट्रिक फेल हो गई? नहीं, ट्रिक फेल नहीं हुई है, ट्विस्ट है क्वेश्चन में, इसलिए हमें वो चीज यहां पे अप्लाई करनी पड़ेगी। अभी तक हम क्या कर रहे थे, जिस दिशा में हम जा रहे थे, जिस पॉइंट पे पहुंच रहे थे, उसकी दिशा पूछ रहा था। अब यहां उसने उल्टा पूछ लिया। तो इतना याद रखना कि अगर आपके, ये बात याद रखना कि अगर आपके डेस्टिनेशन की डायरेक्शन पूछी जाए, जिस जगह आप पहुंचे हैं ना, डेस्टिनेशन आपकी मंजिल की डायरेक्शन पूछी जाए, दिशा पूछी जाए, तो आप वो दिशा बताओगे जहां पर वैल्यू है, मतलब कि 6 और 8 जहां लिखा है वहां वो वैल्यू बताओगे। अगर आपसे यह पूछा जाए कि शुरुआती बिंदु किस दिशा में है अंतिम बिंदु के संदर्भ में, मतलब आप जिस जगह से चले थे वो किस दिशा में है जहां आप पहुंच गए उस, उस डायरेक्शन से, तब आप वो डायरेक्शन बताओगे जहां पे आपकी वैल्यूज हैं उसका जस्ट ऑपोजिट, जहां आपकी वैल्यूज हैं उसका just opposite. For an example, अभी हमारे पास नॉर्थ ईस्ट आ रहा है ना, ट्रिक से नॉर्थ ईस्ट आ रहा है, तो नॉर्थ ईस्ट का जस्ट ऑपोजिट क्या है? साउथ वेस्ट है नहीं है? नॉर्थ ईस्ट का जस्ट ऑपोजिट क्या है? साउथ वेस्ट। इधर दिख नहीं रहा होगा तो इधर बना देते हैं, ठीक है। आपके पास नॉर्थ ईस्ट आ रहा था तो अब इसका जस्ट ऑपोजिट आपने मार्क कर लेना है, मतलब कि साउथ वेस्ट। बात क्लियर हो गई? ठीक है, इतना समझ आ गया? ठीक है, आज की इस सेशन में इतना ही रखते हैं। थोड़ा सा ज्यादा ओवरलोडेड अगर हो गया हो तो एक बार वीडियो को फिर से रिपीट करके अच्छे से देख लेना, समझ लेना। अगले सेशन में इसी टॉपिक के कुछ और बेहतरीन क्वेश्चंस को करेंगे, थोड़ा सा उसमें एसएससी का भी एक टॉपिंग्स लगाएंगे, थोड़ा सा उसमें एसएससी के ग्लिम्स आपको दिखेंगे, ठीक है। ट्रिक अगर पसंद आई हो तो बिना लाइक करे मत जाना दोस्त, और सब्सक्राइब करना चैनल को, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। कमेंट सेक्शन में बताना ट्रिक कैसी लगी, कमेंट सेक्शन में बताना जरूर, ठीक है। और अपने घर में रहें, सुरक्षित रहें, क्योंकि दोस्त अगर तुम्हें कोरोना हो गया ना तो ये वीडियो कौन देखेगा, हम नहीं चाहते आपको कोरोना हो, ठीक है। तो घर में रहें, स्टे सेफ, स्टे हेल्दी। मिलेंगे अगले सेशन में। Thank you.